इस वीडियो में आप सीखेंगे कि परसेंटेज किस तरह से निकाला जाता है। इसके लिए मैं मान लेता हूं कि आपने कोई एग्ज़ाम दिया जो कि वो 500 नंबर का था, तो वो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ। टोटल आपने एक एग्ज़ाम दिया जो कि कितने नंबर का था, 500 नंबर का था, और उस एग्ज़ाम में आपको कितने नंबर मिले ये भी मैं मान लेता हूँ कि आपको 300 नंबर मिले होंगे एग्ज़ाम में 500 में से। और ये जो 300 नंबर है ये 500 का कितने परसेंट है, अगर ये परसेंटेज में कन्वर्ट करेंगे तो ये 60% आएगा। अब परसेंटेज में यही तीन ही चीज़ होती है, या तो वो टोटल नंबर होंगे और उसमें से कितने मिले वो होते हैं, और उसका परसेंटेज कितना हुआ वो होता है। अब जब भी आपके सामने कोई भी सवाल आएगा तब आपको इन तीनों में से सिर्फ दो चीज़ें दी जाती हैं, जिनमें से तीसरी चीज़ आपसे पूछी जाती है। तो इन तीनों चीज़ों को किस तरह से निकाला जाता है, आइए मैं आपको ये भी समझा देता हूँ। पहली कंडीशन में मान लीजिए कि आपको ये मालूम है कि 500 नंबर का पेपर हुआ और उसमें से आपको कितने नंबर मिले, 300 नंबर मिले, तो कितने परसेंट मिले होंगे ये कैसे निकालें। तो पहली कंडीशन में जब आपको टोटल नंबर मालूम हो तो वो टोटल नंबर इस तरह से नीचे लिखेंगे और उस टोटल नंबर में से कितने नंबर मिले वो नंबर आप ऊपर लिख देंगे। अब ये कितने परसेंट है, 300 नंबर 500 का कितने परसेंट है, उसके लिए आप 100 से मल्टीप्लाई करेंगे। सिर्फ एक ये तरीका होता है, इससे आप इसको कैलकुलेट कर लेंगे, आपका परसेंटेज आ जाएगा। देखिए एक दो एक दो, दो जीरो कट गए, पाँच एकम पाँच, पाँच छंग तीस, और ये वाला ज़ीरो यहाँ आ गया, यानी इसे सॉल्व करके 60% आ गया। जब आपको टोटल नंबर पता हो और उसमें से कितना मिला है वो पता हो, तब 100 से मल्टीप्लाई करके इस तरह से आपको परसेंटेज पता चल जाएगा। ये पहली कंडीशन हो गई। अब दूसरी कंडीशन देखिए, और दूसरी कंडीशन में ये मान लीजिए कि 500 नंबर का पेपर था जिसमें आपको 300 नंबर के बजाय परसेंटेज दिया हो कि 60% नंबर मिले हैं, तो कितने नंबर मिले होंगे, ये नंबर किस तरह से निकालें। उसके लिए आप क्या करेंगे, देखिए जब आपको टोटल नंबर दिया हो तब आप टोटल नंबर इस तरह से लिखेंगे, और अगर साथ में परसेंटेज दिया हो टोटल नंबर के साथ में तब 500 लिखेंगे और उस टोटल नंबर में परसेंटेज का मल्टीप्लाई कर देंगे, यानी कि 500 का 60% कितना होगा और उसके लिए नीचे divide 100 से कर देंगे। तो ये किस तरह से लिखा, ये किस तरह से लिखा, इसको सिर्फ आपको दिमाग में याद रखना है। यानी टोटल नंबर दिया हो और कितने परसेंट मिले तब उसका टोटल नंबर में परसेंटेज का मल्टीप्लाई कर दीजिए और 100 से भाग कर दीजिए और इसे सॉल्व कर लीजिए, तो आपको पता चल जाएगा कितने नंबर आपको पेपर में मिले। देखिए एक दो एक दो, दो जीरो कट गए। अब पाँच का सिक्सटी मल्टीप्लाई करेंगे, पाँच छंग तीस होता है और ये वाला एक ज़ीरो आ गया यहाँ पे, यानी टोटल 300 नंबर मिले। अब तीसरी कंडीशन में क्या हो सकता है, देखिए एक कंडीशन में टोटल नंबर दिया था और उसमें से कितने मिले तो किस तरह से परसेंटेज निकाला। दूसरी कंडीशन में टोटल नंबर दिए थे और परसेंटेज कितने मिले तो कितने नंबर मिले होंगे वो यहाँ से निकाल लिया। तीसरी कंडीशन में मान लीजिए आपको नंबर मिले कितने वो दिए हैं और वो जो नंबर हैं वो कितने परसेंट हैं वो दिए हैं, तो टोटल कितने नंबर का पेपर था ये किस तरह से निकालें। तो उसके लिए इसी कंडीशन का देखिए हम उल्टा कर देंगे। अगर टोटल नंबर दिया था तो भी हमने 500 लिखा, या फिर टोटल नंबर ना दिया हो कितने नंबर मिले तब आप यहाँ पर 300 इस तरह से लिखेंगे, और अगर टोटल नंबर ना दिए हों तब इस चीज़ को पलट कर लिख देंगे, यानी कि ये जो परसेंटेज 60 परसेंट दिया है और वो कितने नंबर मिले 300 300 लिख दिया और 60 परसेंट दिए हैं तो 60 परसेंट का उल्टा कर देंगे, यानी 100 बटे 60 कर देंगे, तब आपको पता चल जाएगा टोटल कितने नंबर का पेपर था। जब आपको दिया हो कि कितने नंबर मिले हैं और वो इतने परसेंट हैं, तो ये 300 किस नंबर का 60 परसेंट है, तब इसे सॉल्व कर लेंगे तो किस नंबर का 60 परसेंट है ये 300, तो टोटल नंबर पता चल जाएगा। देखिए एक ज़ीरो से एक ज़ीरो कर गया, छः एक कम छः और छः पंजे तीस होता है, पाँच का दो में हंड्रेड में मल्टीप्लाई करेंगे तो पाँच सौ निकल कर आ जाएगा। तो ये 300 किस नंबर का 60 परसेंट है, तो इसी वाले का उल्टे से मल्टीप्लाई कर देंगे तो टोटल नंबर आपको पता चल जाएगा। तो मुझे उम्मीद है आपको परसेंटेज अच्छी तरह से समझ में आ गया होगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। अगर आप किसी भी सवाल में फंस रहे हैं तो वो भी आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं। मैं फिर हाजिर होऊंगा किसी और नई वीडियो में। जब तक के लिए आप बने रहिए JakSir के साथ।